मैंने एक रील में देखा था कि ऑरेंज और पपीते का जूस बना रहे हैं और देखने में तो बहुत ही टेस्टी लग रहा था। तो बाई चांस मेरे घर पे ऑरेंज और पपीता दोनों ही था, तो मैंने सोचा चलो मैं भी बनाती हूँ, ट्राई करती हूँ कि कैसा बनता है। तो ये जूस बनाने के लिए मैंने ले लिया है एक ऑरेंज और उसे अच्छे से छील लिया है। ऊपर का जो उसका वाइट वाला पार्ट होता है वो अच्छे से निकाल लेना है क्योंकि वो बहुत ही कड़वा होता है। तो उसे छील लिया है मैंने, फिर ले लिया है पपीता। तो पपीता और ऑरेंज दोनों इक्वल क्वांटिटी में लेंगे। तो यहाँ पे मैंने पपीते का एक छोटा सा पीस ले लिया है। ऑरेंज के जितना ही क्वांटिटी मतलब कि परफेक्ट नहीं होगा, लेकिन थोड़ा बहुत हमें देख के समझ आ जाएगा कि इक्वल है दोनों। तो चलिए पपीते को भी मैंने अच्छे से छील लिया है, बीच में से सीड्स निकाल लिए हैं। और अब ये जो ऑरेंज है मेरे पास उसमें सीड होंगे। तो ये देखिए इस तरह से हमें उसके अंदर से सीड्स निकाल लेने हैं क्योंकि सीड्स भी कड़वे होते हैं। तो अगर हम उसे मिक्सचर में पीसेंगे तो सीड्स भी पीस जाएँगे, तो हमारा जूस जो है कड़वा बन जाएगा। तो इस तरह सीज़र से ऑरेंज के बीच में एक कट लगा देना है और बीच में से ये सीड्स इस तरह निकाल लेने हैं। इस तरह बहुत ही ईजीली हम ऑरेंज के सीड्स निकाल सकते हैं। तो चलिए सारे सीड्स को मैंने निकाल लिया है और अब ले लिया है पपीता और उसे बड़े-बड़े पीसेस में कट कर लिया है। और अब डाल दिए हैं ऑरेंज के पीसेस। और अब इसके अंदर डाल देंगे काली मिर्च। तो यहाँ पे मैंने चुटकी पर जितनी काली मिर्च ली है उसका मैंने पहले पाउडर बना लिया था, तकरीबन तीन से चार काली मिर्च थी। और अब तीन से चार चम्मच पानी डाल के इसे पीस लेना है, मतलब कि एकदम स्मूथ पेस्ट बना लेना है, उसका पूरा जूस निकाल लेना है। तो इसे पीसने में बहुत टाइम नहीं लगता है और पानी भी ज़्यादा ऐड नहीं करना पड़ता है। ज़्यादा पानी ऐड करेंगे तो इसका टेस्ट थोड़ा सा फीका पड़ जाएगा, तो पानी ज़्यादा ऐड नहीं करेंगे। और पानी आप नहीं भी ऐड करोगे तो भी चलेगा। तो ये देखिए हमारी smoothie या फिर जूस भी आप बोल सकते हो एकदम रेडी है। इसका टेस्ट मुझे ठीक ठाक ही लगा, लेकिन आप एक बार ट्राई करना, क्या पता आपको पसंद आ जाए।